हे गाइस गुड मॉर्निंग आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा डबल एक्स डबल एक्स चार बार एक्स का मीनिंग क्या होता है कंपार्टमेंट Result में दोस्तों। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपका आरटी लिखा हुआ नहीं है तो सिंपल सी बात है कि आप उसमें पास हो, चाहे वो Result में आपका पास लिखा हो या फिर डबल एक्स डबल एक्स लिखा हो। डायरेक्टली अगर फेल लिखा है तो आप दोबारा फेल हो चुके हो, बट अगर आरटी आने के साथ साथ डबल एक्स डबल एक्स आया है तो फिर उसमें भी आपका कंपार्टमेंट है। बट अगर सिंपल डबल एक्स डबल एक्स लिखा हुआ है, ग्रेड भी आपके सही है, ई ग्रेड नहीं है, डी वन डी टू वगैरह है और आरटी लिखा हुआ नहीं है, तो दोस्तों आप क्लियरली पास हो। मैं क्लियरली बता रहा हूँ, बहुत सारे स्टूडेंट्स का मैं मार्कशीट चेक किया, उनका मार्क्स को लेके मैं अपने सॉफ्टवेयर में डाला, कैलकुलेशन किया, तो उससे हमें ये पता चलता है कि अगर आपका इस तरीके से Result कैलकुलेशन है, डेफिनेटली आप पास हो, टेंशन लेने का जरूरत नहीं है। डबल एक्स डबल एक्स का मीनिंग समझाना था, मेरा मेन ऑब्जेक्टिव वही था। एक छोटे से वीडियो में आपको समझा दूं कि डबल एक्स डबल एक्स का मीनिंग क्या होता है। I hope आपको ये मीनिंग समझ आ गया होगा। अगर समझ आ गया तो कमेंट सेक्शन में बताओ, कुछ और डाउट है, क्योंकि अभी आरटी है मीन्स रिपीट इन थ्योरी है, और आपका आरपी होता तो रिपीट इन प्रैक्टिकल होता, बट ये सब नहीं है आपका, ओनली डबल एक्स डबल एक्स है, यानी कि इम्प्रूवमेंट है। आपने इम्प्रूवमेंट एग्जाम दिया होगा, डबल एक्स डबल एक्स का मीनिंग होता है इम्प्रूवमेंट, आपने इम्प्रूवमेंट दिया होगा और वो एग्जाम आपका क्लियर हो गया। अगर क्लियर हो गया तो फिर ग्रेड भी आपका अपग्रेड हो जाएगा, और जब मार्कशीट आएगा वो भी अप टू डेट मार्कशीट आ जाएगा। कब मार्कशीट आएगा वो हम बहुत जल्दी रिसेंट वीडियो में हम बात करेंगे। I hope ये डबल एक्स डबल एक्स का मीनिंग समझ आ गया होगा। ठीक है गाइस, लाइक कर देना वीडियो को और कमेंट कर देना कि कुछ और डाउट है तो।